पहिला जो घर की लक्षमी होती है उसका नाम बजार में दारू के ठेके के उपर लिख देते हैं। 25 साल लगते हैं एक बच्चे को पाल कर बढ़ा करने में और 25 सेकंड में लापरवा ड्राइविंग के कारण वो लाश में बदल जाता है। क्या बीटती होगी उस मां के उपर जो अपने जाते हुए बेटे की पीठ देखती है और आते हुए बेटे का मुझ नहीं देख पाती। माबाब मैं आप से कहती हूँ जैसी भी परीश्थिती होती है माता पिता आपको राजकुमार की तरह पालते हैं आपकी भी ड्यूटी है जैसी आपकी हैसियत है बुढ़ापे में उनको बादशाओं की तरह से रखिये उनकी सेवा कीजिए उनका सम्मान कीजिए। काओं की तरफ से मैं बहुत संख्शेप में छोटी सी बात आपसे अपील करना चाहती हूं जो कोम अपनी बढ़ाई करती रहती है अपना आत्म चिंतन नहीं करती उसकी गती रुक जाती है प्रगती की पहले भी बात कही गई लेकिन मैं तीन चीजों की तरफ आपका ध्यान द प्रति आकर्शन महिलाओं के नाम से लोट्री डाली एप्लीकेशन लगाते हैं और महिला जो घर की लक्षमी होती है उसका नाम बजार में दारू के ठेके के उपर लिग देते हैं एक खास चीज जो मैंने देखी बड़ी नकार आत्मक अपनी अपनी जाती के अपराधियों का पक्ष लेना शुरू कर दिया है सबने पितर बना दिया है अपनी अपनी जाती के अपराधियों को ये अपराधि खुद बरबाद होते हैं और अपने पीछे पूरी युवा पीड़ी को बरबाद करते हैं मैं आपको एक उधारन देती हूँ एक ऐसे शक्ष एक ऐसे खि पीछे बैठे हैं यह हमारे लिए दुख की और शर्म की बात है और तीसरी चीज तेस ड्राइविंग एक लाख युवक बाकी बड़े उम्र के लोग अलग हैं एक लाख युवक जान गवाते हैं हर साल लापरवा ड्राइविंग के कारण आप सोचिए 25 साल लगते हैं एक आते हुए बेटे की पीठ देखती है और आते हुए बेटे का मुह नहीं देख पाती आप लोग क्या सोचते हैं अगर आप अपनी पावर दिखाना चाहते हैं तो मिलखा सिंग की तरह तेज दोड़िये या कि आप निरत चोपडा की तरह देवेंदर जाजडिया की तरह आ मोटर साइकल का कान मरोडने में या तेज गती से कार भगाने में कोई कोई बहादूरी नहीं होती अगर आप सोचते हैं कि आप बड़े हैंडसम और डैशिंग दिखते हैं तेज गाड़ी भगाते हुए आप डैशिंग हैंसम नहीं दिखते आप लापरवा दिखते हैं जब भी गाड़ी चलाएं आप ध्यान से गाड़ी चलाएं आपकी जिन्दगी आपके माता पिता की भी है एक छोटी सी चीज और कहना चाहती हूं हमारे बुजुर्ग हमें जब पालते हैं जो लोग खेती से बच्चों को पढ़ाते हैं जो लोग छोटी आमदनी में बच्च करते हुए हातों में आईटन पढ़ जाते हैं एडियां फट जाती हैं कपड़े मेले फट जाते हैं और उसके बाद जब बेटे को पढ़ा लिखा कर तयार करते हैं उसके बाद पढ़ी लिखी बड़े घर की थोड़ी बेटी आ जाती है तो माबाप की तरफ ध्यान नहीं आज हमारे 60-70 प्रटिशत घरों में हालत यह है कि पुजूरों को रोटी तो मिल रही है लेकिन इज़त से रोटी नहीं मिल रही है इस चीज को बदलने की जरुरत है माबाप मैं आप से कहती हूँ जैसी भी परीस्थिती होती है माता पिता आपको राजकुमार की तरह पालते जीए वो अपनी जिंदगी आपके लिए कुर्बान कर देते हैं और माताएं बेने बैठी है एक छोटी सी लास्ट बात जो मैं कह रही हूँ बेटियों को समझदार बनाईए बेटियों को बेटा मत बनाईए क्योंकि बेटे तो लापरवा होते हैं बेटियों को समझदार बेटि बनाईए जब वो घर से बाहर जाती है तो उसको समझाईए कि वो साथ अपने घर की इजट ले करके जाती है बेटियों को समझाईए कि कैसे लोग मिठी मिठी बातों का जाल लेकर शिकारियों की तरह से घूमते हैं और अपनी बेटी को संसकार दीजिए कि वो जिस इस घर में जाए अपने सास ससूर की सेवा करें आजकल मैंने नया ट्रेंड देखा है बेटियां मा मम्मी की तो बहुत चिंता करती है लेकिन सास की चिंता नहीं करती है ये गलत चीज है औरत घर की धूरी होती है अगर व्रद्द लोगों की चिंता नहीं करेंगे तो हमारे व शिक्षा पर ध्यान दे हमने ये सब किया है मैं आपको बधाई देती हूं